Hello students, now we will solve question number 2 of exercise 14.3. Here the question is divide the given polynomial by the given monomial. So student यहाँ पे फर्स्ट सम है 5x square minus six x divisible by three x. So student ये है मोनोमियल, सिंगल टर्म है जो हमारे पास वो मोनोमियल होती है, तो ये हमारे पास पॉलिनोमियल है। तो हमने student five x square minus six x को डिवाइड करना है थ्री एक्स से। तो स्टूडेंट हम इसे कैसे लिखेंगे? सो स्टूडेंट हमें यहाँ पे गिवन है five x square minus six x, इससे डिवीज़न ये हो रही वैल्यू स्टूडेंट। तो जो जो वैल्यू हमारे पास डिवीज़न होती है स्टूडेंट, तो हम क्या करते हैं उसको डिनोमिनेटर में लिख देते हैं। जो ऊपर वाली वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी five x square minus six x upon three x, ये न्यूमिनेटर बन जाएगा, ये है डिनोमिनेटर। तो स्टूडेंट हमने नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारे पास, हमने इन दोनों वैल्यूज़ में से कॉमन वैल्यू निकालनी है। तो स्टूडेंट यहाँ पे हमें दिख रहा है यहाँ पे फाइव है कांस्टेंट वैल्यू, यहाँ पे सिक्स है, इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है एक्सेप्ट वन, वन सब में कॉमन होता है स्टूडेंट। तो यहाँ पे हम वन लिखने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे स्टूडेंट देखिए यहाँ पे है x square, that means x हमारे पास दो बार आ रहा है, एक्स स्क्वायर मतलब एक्स मल्टीप्लाई एक्स, और यहाँ पे आ रहा है एक्स, दैट मीन्स स्टूडेंट दोनों में से हमें एक्स कॉमन मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों में से एक्स कॉमन निकाल रहेंगे, तो अंदर क्या रह जाएगा स्टूडेंट, यहाँ पे रह जाएगा फाइव एज इट इज़, यहाँ पे स्टूडेंट एक्स स्क्वायर था, यहाँ पे एक्स स्क्वायर था तो हमने अगर एक एक्स बाहर निकाल लिया तो अंदर आ जाएगा ओनली वन एक्स, तो यहाँ बन जाएगा फाइव एक्स। अब स्टूडेंट यहाँ पे जो साइन है नेगेटिव एज इट इज़ आ जाएगा। अब स्टूडेंट हमने जब एक्स कॉमन निकाल लिया है, यहाँ पे सिक्स एक्स था, जब एक्स कॉमन निकाल लेंगे तो यहाँ पे रह जाएगा ओनली सिक्स, तो हमारे पास नीचे student as it is three x हो जाएगा। तो हमारे पास वैल्यू बन गई x multiply five x minus six. तो स्टूडेंट अब देखिए ये न्यूमिनेटर में है, ये डिनोमिनेटर में, तो यहाँ पे कटिंग हो जाएगी, एक्स वन ज़ार एक्स आ जाएगा, यहाँ पे वन से कटिंग हो जाएगी, यहाँ पे भी वन से कटिंग हो जाएगी। तो स्टूडेंट हमारे पास वैल्यू आ जाएगी five x minus six upon three. तो स्टूडेंट हमारा ये फर्स्ट आंसर हो जाएगा। नाउ स्टूडेंट अब करते हैं सेकंड पार्ट इसका। सेकंड पार्ट स्टूडेंट हमारे पास क्या दे रखा है यहाँ पे उन्होंने, तो यहाँ पे गिवन है स्टूडेंट हमारे पास अकॉर्डिंग टू योर बुक, यहाँ पे है three y power eight Minus four y power six plus five y की पावर कितनी स्टूडेंट यहाँ पे? फोर डिवाइड यहाँ पे दे रखा है वाई फोर। तो स्टूडेंट हमने अब इसको सॉल्व करना है, तो कैसे करेंगे student? First step as it is हो जाएगा हमारे पास। यहाँ पे जो वैल्यू दे रखी है पहले हम उसको यहाँ पे स्टूडेंट लिख लेंगे, ये वाली value three y eight minus four y six plus five by four. अब स्टूडेंट यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे ये वैल्यू हमारे पास पास थी, यहाँ पे डिवीज़न था तो ये हमारे पास न्यूमिनेटर बन गया, ये है डिनोमिनेटर। तो यहाँ पे स्टूडेंट ये हमारे पास न्यूमिनेटर हो जाएगा और ये डिनोमिनेटर बन जाएगा। तो हम इसके सेकंड स्टेप से स्टार्ट कर देते हैं स्टूडेंट्स को। तो हमारे पास बन जाएगा three y eight minus four y six plus five by four. अब स्टूडेंट नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारे पास, हमने स्टूडेंट ऊपर देखना है इनमें से तीनों वैल्यू में कॉमन वैल्यू कौन सी आ रही है। यहाँ पे स्टूडेंट पहले देखेंगे हम कांस्टेंट वैल्यू, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फाइव, तीनों में कॉमन नहीं आ रहा स्टूडेंट। तीनों में जो वैल्यू कॉमन हो तब निकाल सकते हैं हम स्टूडेंट। यहाँ पे थ्री है, फोर है, फाइव है, तीनों में अलग अलग वैल्यूज़ हैं तो हम इसमें से कॉमन नहीं निकाल सकते। लेकिन स्टूडेंट हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है y की पावर एट है, y की सिक्स है, यहाँ पे y की पावर फोर है। दैट मीन तीनों की पावर सबसे छोटी पावर कौन सी है, वाई फोर। तो हमें पता लग चुका है कि हम यहाँ से वाई फोर कॉमन निकाल सकते हैं तीनों वैल्यू में से। तो स्टूडेंट जब हमने वाई फोर कॉमन निकाल लिया तो पहले यहाँ पे रह जाएगा थ्री एज इट इज़. अब यहाँ स्टूडेंट वाई एट था, हमने तो फोर कॉमन निकाल दिया है, तो यहाँ पे आ जाएगा वाई की पावर कितनी हो जाएगी फोर, क्योंकि फोर ऑलरेडी कॉमन निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे फोर रह जाएगा, माइनस फोर आ जाएगा स्टूडेंट एज इट इज़. अब स्टूडेंट यहाँ पे है y की पावर सिक्स, तो हमने तो y की पावर फोर कॉमन निकाल ली है, तो हमारे पास क्या रह जाएगी, y की पावर यहाँ पे रह जाएगी टू। अब स्टूडेंट नेक्स्ट में है plus five as it is. अब स्टूडेंट हम तो y की पावर फोर कॉमन निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे फाइव बाई फोर था, तो यहाँ पे अकेला फाइव रह जाएगा, तो वाई फोर कॉमन आ गया। तो स्टूडेंट इसके डिनोमिनेटर में क्या आएगा, y की पावर फोर हो जाएगी। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पे y की पावर फोर है, यहाँ पे भी y की पावर फोर है, और ये मल्टीप्लिकेशन में पड़ा हुआ है, ये न्यूमिनेटर का पार्ट है, डिनोमिनेटर का स्टूडेंट ये कटिंग हो जाएगी, आपस में कट जाएंगे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा student three y power four minus four y square plus five. ऐसे स्टूडेंट हमारा सेकंड सम कंप्लीट हो जाएगा। अब इसका थर्ड पार्ट कर लेते हैं स्टूडेंट सेकंड का, जो कि हमें दे रखा है यहाँ पे स्टूडेंट। वैल्यू हमारे पास है दैट इज स्टूडेंट एट हमारे पास कॉमन है, अंदर वैल्यूज पड़ी हुई हैं हमारे पास स्टूडेंट।
X cube y square z square plus x square y cube z square plus x square y square z cube. Division किससे हो रहा है स्टूडेंट ये वैल्यू ये डिवाइड हो रही है हमारे पास four x square y square और जेड स्क्वायर से। अब स्टूडेंट हमने इसको सोल्व करना है। तो स्टूडेंट हमें यहाँ पे इस पार्ट को करने के लिए, अब ये तो स्टूडेंट हमारा न्यूमिनेटर वाला पार्ट बन जाएगा, ये है हमारा डिनोमिनेटर का हो जाएगा। तो उसको हम जब सोल्व करेंगे स्टूडेंट तो हमारे पास स्टूडेंट क्या बन रहा है यहाँ पे, ये वाला ऊपर वाला पार्ट एज इट इज़ आ जाएगा यहाँ पे student eight as it is, अंदर वैल्यू आ जाएगी x cube y square z square plus x square y cube z square plus x square y square z cube. Division student इस वैल्यू से कर रहे हैं हम इसको four x square y square z square से। तो हम स्टूडेंट अब इसको कैसे लिख सकते हैं, ये हमारे पास न्यूमिनेटर का पार्ट बन जाएगा student x cube y square z square x square y cube z square plus x square y square z cube upon student ये हमारा न्यूमिनेटर का हो गया, ये वैल्यू डिनोमिनेटर में चली जाएगी four x square y square z square. अब स्टूडेंट हमने यहाँ पे देखना है, जो कि हमें दिख भी रहा है, देखिए स्टूडेंट फोर तो यहाँ पे ऑलरेडी पड़ा हुआ है, तो हम यहाँ पे कटिंग भी कर सकते हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ार एट, यहाँ पे स्टूडेंट टू रह जाएगा हमारे पास। अब देखिए स्टूडेंट अब तीनों जो वैल्यू अंदर हैं इनमें से कॉमन वैल्यू देखनी है हमने। पहले देखो यहाँ पे आप स्टूडेंट एक्स क्यूब पड़ा हुआ है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर, यहाँ पे एक्स स्क्वायर, तो तीनों में हमारे पास क्या आ रहा है, एक्स स्क्वायर कॉमन आ रहा है। फिर यहाँ पे वाई स्क्वायर है स्टूडेंट, यहाँ पे वाई क्यूब, यहाँ पे वाई स्क्वायर, तो यहाँ पे हमें क्या कॉमन मिल रहा है, वाई स्क्वायर। अब स्टूडेंट यहाँ देखिए, यहाँ पे जेड स्क्वायर है, यहाँ पे जेड स्क्वायर है, यहाँ पे जेड क्यूब। अब तीनों में कॉमन वैल्यू कौन सी होगी, जेड स्क्वायर। तो जब स्टूडेंट हम इसको बाहर निकाल लेंगे तो यहाँ पे क्या रह जाएगा स्टूडेंट, हमारे पास यहाँ पे रह जाएगा ओनली एक्स, क्योंकि वैल्यू बाकी वैल्यू हम कॉमन निकाल चुके हैं स्टूडेंट। यहाँ पे रह जाएगा वाई, यहाँ पे प्लस डालते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे आ जाएगा वाई प्लस। अब स्टूडेंट यहाँ पे x square y square z square तो ऑलरेडी हम कॉमन निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे रह जाएगा जेड अपॉन स्टूडेंट अब नीचे आ जाएगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर।
अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पे यहाँ पे एक्स स्क्वेयर है, यहाँ पे भी एक्स स्क्वेयर कटिंग हो जाएगी स्टूडेंट। यहाँ पे वाई स्क्वेयर है मल्टीप्लिकेशन में स्टूडेंट, यहाँ पे भी वाई स्क्वेयर ये भी कट जाएगा। यहाँ पे जेड स्क्वेयर है स्टूडेंट, यहाँ पे भी जेड स्क्वेयर आपस में कटिंग हो गया। तो स्टूडेंट हमारे पास क्या आ गया, ऊपर आ गया स्टूडेंट टू, अंदर वैल्यू आ गई student x plus y plus z upon one. तो स्टूडेंट अब वन नीचे हमारे पास वन आ रहा है तो वन हम लिखें या ना लिखें, तो स्टूडेंट हमारे पास आंसर बन जाएगा two multiply x plus y plus z. तो स्टूडेंट हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर चाहें तो हम इसको लिख सकते हैं two x two y plus two z. तो ये हमारा आंसर कंप्लीट हो जाएगा स्टूडेंट। तो स्टूडेंट हमें ये आंसर मिल गया यहाँ पे two x plus two y plus two z. Thank you students.